केंद्र की मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा दाव खेल दिया है। मोदी सरकार ने नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को लागू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस कानून को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है। इस बीच एक बार फिर सीमा हैदर चर्चा में आ गई हैं। अब सवाल उठ रहा है कि नागरिकता का संशोधित कानून लागू होने के बाद क्या पाकिस्तान से आई सीमा हैदर को भारत की नागरिकता मिलेगी? इस बीच सीमा ने CAA लागू होने पर पीएम नरेंद्र मोदी को धन्यवाद किया है। सीमा ने CAA की घोषणा होने के बाद नोएडा में अपने परिवार के साथ इसका जश्न मनाया। तो आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में इस कानून के लागू होने के बाद सीमा हैदर को नागरिकता मिलेगी या नहीं, यह कानून किस किस पर लागू होगा। CAA के इस संशोधित कानून लागू होने के बाद अब 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत आए गैर मुस्लिम प्रवासियों को देश की नागरिकता प्रदान की जाएगी। इस कानून के लागू होते ही शुरुआत में करीब इकतीस हज़ार तीन सौ तेरह लोग भारत की नागरिकता के हकदार हो जाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या CAA लागू होने के बाद सीमा हैदर को नागरिकता मिलेगी या नहीं, तो जवाब है नहीं, क्योंकि सीमा हैदर 2014 से पहले भारत नहीं आई हैं। दूसरी, वह मुसलमान है। प्रवासी मुस्लिमों को CAA के तहत नागरिकता नहीं मिल सकती है। हालांकि सचिन के साथ शादी के बाद वह बतौर हिंदू महिला की तरह रहती हैं, लेकिन न तो वो जन्म के आधार पर हिंदू और न ही 2014 से पहले भारत आई थी, इसीलिए इस कानून के तहत तो उनको नागरिकता नहीं मिलेगी। अब कैसे मिलेगी सीमा हैदर को नागरिकता? दरअसल सीमा हैदर की नागरिकता के लिए उनके पति सचिन आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद सीमा को भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसके बाद उन्हें भारत की नागरिकता मिल सकती है। अगर सीमा हैदर अपनी पाकिस्तानी नागरिकता छोड़कर भारत की नागरिकता के आवेदन देती हैं तो उन्हें एक प्रक्रिया से गुजरना होगा। CAA के जरिए सीमा को नागरिकता नहीं मिलेगी, उनका मामला अलग है। अब चूंकि सीमा ने भारतीय नागरिक सचिन से शादी कर ली है तो वो नागरिकता के लिए आवेदन दे सकती हैं। वो सरकार से कह सकती हैं कि वो अपने पति के साथ रहना चाहती हैं। अगर सरकार उन्हें नागरिकता देने से इनकार करती है तो वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकती हैं। हालांकि इससे पहले सीमा को पाकिस्तानी नागरिकता छोड़नी होगी। CAA के नियमों के तहत भारत की नागरिकता के लिए कम से कम 11 साल तक देश में रहना जरूरी है। पर CAA के तहत पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान देशों के गैर मुस्लिमों को 11 साल की जगह 6 साल रहने पर ही नागरिकता दे दी जाएगी। अन्य लोगों को 11 साल तक भारत में गुजारना होगा, चाहे वो किसी भी धर्म के हों। CAA कानून में प्रवासी मुस्लिमों को नागरिकता नहीं देने का प्रावधान है। लोग इसी बात का विरोध कर रहे हैं। अगर नागरिकता देनी है तो धर्म के आधार पर क्यों? सरकार ने इस पर तर्क दिया था कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान इस्लामिक देश है और यहाँ पर गैर मुस्लिमों को धर्म के आधार पर सताया जाता है। इसी कारण गैर मुस्लिम यहाँ से भागकर भारत आए हैं, इसीलिए इसमें केवल गैर मुस्लिमों को ही इसमें शामिल किया गया है। तो ये थी CAA से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी है रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए jansatta के साथ। धन्यवाद।